हेलो दोस्तों, स्वागत है BHAKAT COMMUNICATION के एक और नए वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जेएसएससी यानी झारखंड स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की ओर से पीआरटी एंड टीजीटी की न्यू भर्तियां आई हुई है दोस्तों। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ऑनलाइन प्रोसेस के बारे में। यानी दोस्तों आप लोगों को मैं इस वीडियो के दौरान स्टेप बाय स्टेप एक लाइव फॉर्म भर के मैं दिखाने वाला हूं। अगर आप इस वैकेंसी से रिलेटेड या फिर इस पोस्ट से रिलेटेड कोई सा भी डाउट है तो आज की इस वीडियो को देखने के बाद आप लोगों का डाउट नहीं रहने वाला है दोस्तों, क्योंकि मैं जैसे जैसे फॉर्म भरते जाऊंगा वैसे वैसे मैं डाउट क्लियर करते जाऊंगा। इसीलिए दोस्तों अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और जो वीडियो अभी आप देख रहे हैं उस वीडियो को लाइक कीजिए। तो चलिए दोस्तों कंप्यूटर स्क्रीन पे और स्टेप बाय स्टेप फॉर्म को फिल करना शुरू करते हैं।
सबसे पहले आप लोगों को जेएसएससी जो ऑफिशियल वेबसाइट है आप लोगों को इस पे आ जाने होंगे। अगर इस वेबसाइट पे आने में आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम आ रही होगी तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, उस पर लिंक दिया गया है, आप लोग सिंपली क्लिक करके आप लोग इजीली इस वेबसाइट पे आ पाएंगे। देखिए दोस्तों, आने के बाद आप लोगों को क्या करने होंगे, एप्लीकेशन फॉर्म जो आप लोगों को दिख रहे होंगे इस पर आप लोगों को क्लिक करना होगा। इसके बाद दोस्तों ये जो सबसे पहले जो लिंक दिया गया है आप लोगों को इसमें अप्लाई नाउ पे क्लिक करना होगा। इसके बाद आप लोगों को इस पर ओके करना होगा। इसके बाद देखिए दोस्तों, आप लोगों का जो भी रजिस्ट्रेशन, जो भी फॉर्म फिलअप का पेज है वो आप लोगों के सामने खुल के आ गया है। अभी आप लोगों को न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना होगा। जैसे आप लोग न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे, आप लोगों का जो रजिस्ट्रेशन पेज है दोस्तों आप लोगों को दिख जाएंगे। इस पे दोस्तों सबसे पहले आपको पूछा जा रहा है कि are you an Indian citizen, आपको इसमें येस करना होगा। इसके बाद दोस्तों अगर आप लोग झारखंड टेट दिए हैं यानी झारखंड टेट वाले कैंडिडेट हैं तो आप इसमें येस करेंगे। और अगर आप मान लीजिए झारखंड टेट नहीं किए हैं तो आप जैसे ही नो कर देते हैं दोस्तों, आप इसके लिए एलिजिबल नहीं है। यानी दोस्तों आप झारखंड के जो अभी ये जो टीचर भर्ती निकली हुई है इसको आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे, तो इसको यहाँ पे येस करना ज़रूरी है दोस्तों। इसके बाद आपको पूछा जा रहा है कि आप झारखंड के लोकल रेसिडेंशियल है, अगर आप अदर स्टेट से हैं तो आप इस पर नो करेंगे और अगर आप झारखंड से हैं तो येस करेंगे। इसके बाद आप लोगों को आपका जो डिस्ट्रिक्ट है दोस्तों आपको इसमें पूछा जा रहा है। इसके बाद आपको रिजर्वेशन कैटेगरी, आप अनरिजर्व है, ईडब्ल्यूएस है, बीसी टू है, बीसी वन है या फिर एससी है या फिर एसटी है, तो आपको इस पर अपना जो कैटेगरी है आपको इसमें फिल करना होगा। इसके बाद आपको बताना होगा कि आप फिजिकल हैंडीकैप्ड है या नहीं। अगर आप येस करते हैं तो आपको इसमें जो भी जो भी आपको जो भी छूट वगैरह मिलती है आपको उसके अनुसार मिलेगी, तो मैं इसमें नो कर देता हूँ। उसके बाद आप अगर एक्स सर्विसमैन है, आर्मी, एयरफोर्स, नेवी के, तो आप इसमें येस करेंगे, अदरवाइज नो करेंगे। इसके बाद टीचर टाइप, देखिए दोस्तों इसमें दो टाइप दिया गया है, para teacher and non para teacher. आप अगर पारा टीचर है तो पारा टीचर में क्लिक करेंगे। जैसे पारा टीचर पर क्लिक करेंगे आपको इसमें एक्सपीरियंस पूछा जाएगा, आपको इसमें कितने साल का एक्सपीरियंस है आप इसमें डिजिट लिख सकते हैं। मान लीजिए दो साल का है, तीन साल का है, आप इसमें लिख सकते हैं। मिनिमम यहाँ पे टू ईयर रखी गई है।
तो इस पर मैं नॉन पारा टीचर कर देता हूँ। इसके बाद दोस्तों आप लोग अगर स्पोर्ट कोटा से हैं तो आप इसमें येस करेंगे, अदरवाइज़ नो करेंगे। इसके बाद दोस्तों आपको इस पर सिंपली आपका नाम भरना होगा, जो कि कैपिटल लेटर में आपको यहाँ पे भरना होगा। इसके बाद आपको जेंडर यहाँ पे फिल करना होगा। इसके बाद आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है, आपका जो सर्टिफिकेट है दोस्तों उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ फिल करने होंगे। इसके बाद आपका जो भी मोबाइल नंबर है और जो भी ईमेल आईडी है उसको ठीक से फिल कीजिएगा, क्योंकि आगे की जितनी भी जानकारी आपको मिलेगी मोबाइल और ईमेल के द्वारा ही आपको मिलेगी। उसके बाद आपको ये कैप्चा फिल करके रजिस्टर पर क्लिक करना होगा। आप लोग जैसे ही अपना जो कैप्चा है उसको फिल करके आप सबमिट पे क्लिक करेंगे, आपका जो भी रजिस्ट्रेशन है दोस्तों वो सक्सेसफुल हो जाएगा। आपको आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो दोस्तों वो यहाँ पे शो करने लगेगा। इसके बाद गो टू होम पे आप लोग क्लिक करेंगे और ये जो दोस्तों आप लोगों का यूज़र नेम है, यानी यूज़र नेम और पासवर्ड जो है दोस्तों आपके जो, जो रजिस्टर मोबाइल नंबर और ईमेल अभी डाले होंगे उस पर चल गया होगा। अभी हम लोग को लॉगिन पे क्लिक करना होगा, यानी दोस्तों इस पे आप लोगों को रजिस्ट्रेशन नंबर और इस पे पासवर्ड आपका जो ईमेल आईडी में रिसीव हुआ होगा उसको फिल करके आपको लॉगिन पे क्लिक करना होगा। जैसे ही दोस्तों आप लोग लॉगिन कर लेंगे, आप लोगों को सबसे पहले आप लोगों को पूछा जा रहा है कि आप लोग पीटीजी से बिलोंग करते हैं कि नहीं, तो इस पर आप लोग नो करेंगे। अगर आप येस करते हैं तो आप लोगों को इसमें जो कैटेगरी दी गई है आपको इसको सिलेक्ट करना पड़ेगा। इसके बाद आप लोगों को नेक्स्ट इसमें नो नो जो भी आप रजिस्ट्रेशन में भरे होंगे ये ऑटोमेटिक फिल रहेगा। इसके बाद आप लोगों को पूछा जा रहा है कि आप लोग जो पेपर वन के लिए कौन सा लैंग्वेज रखना चाहते हैं, तो देखिए दोस्तों जितने भी लैंग्वेज है आप यहाँ पे रख सकते हैं। इसके बाद आप लोगों का जो पेपर टू के लिए कौन सा लैंग्वेज रख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आप लोगों को पूछा जा रहा है कि मैरिटल स्टेटस, आप मैरिड है अनमेरिड है, आप इसमें चूज़ कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे अपना पिताजी का नाम भरना होगा, इस पर आपका माताजी का नाम भरना होगा और इस पर आपका आधार कार्ड नंबर आपको इसमें फिल करना होगा। इसके बाद आपको आइडेंटिफिकेशन मार्क भरना होगा दोस्तों, इसमें आपको इसमें दो आइडेंटिफिकेशन मार्क भरने होंगे, तो इस पर भर लीजिएगा। इसके बाद आपको परमानेंट एड्रेस और यहाँ पे कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस आपको इसमें फिल करना होगा। इसके बाद दोस्तों आप लोगों को डिस्ट्रिक्ट प्रेफरेंस देना होगा, यानी दोस्तों अगर आप जॉब, जॉब आपका हो जाता है तो सबसे पहले आप कौन डिस्ट्रिक्ट में आपका जो है जॉब आप लोग करने के लिए जाइएगा। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों आप लोगों को जो भी डिस्ट्रिक्ट आप लोगों को पसंद है आप लोग उस पर नंबर लिख सकते हैं। मान लीजिए मुझे ईस्ट सिंहभूम चाहिए तो मैं इस पर वन लिखूँगा। इसके बाद दोस्तों इसके बाद मान लीजिए उसके बाद हमको गढ़वा चाहिए तो मैं यहाँ पे दो लिखूँगा। इसके बाद धनबाद चाहिए तो यहाँ पे मैं तीन लिखूँगा। इस प्रकार दोस्तों आप लोग इस प्रकार भर लीजिएगा। इसमें आपको भरने के लिए दोस्तों आपको यह सावधानी पूर्वक भरना होगा, क्योंकि दोस्तों आप एक से पच्चीस चौबीस तक ही भर सकते हैं। और ये जो दोस्तों आप लोगों का जो नंबर है इसको रिपीट नहीं करना चाहिए। मान लीजिए एक नंबर को आप दो बार लिख दिए तो ऐसा नहीं चलेगा यहाँ पे। इसके बाद दोस्तों आप लोग पोस्ट अप्लाइड, आप लोग इंटरमीडिएट ट्रेंड टीचर के लिए भरना चाहते हैं। इसके बाद आप लोग ग्रेजुएट ट्रेंड टीचर कौन वाला आप भरना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको इंटरमीडिएट ट्रेंड टीचर के लिए भरना होगा, तो आप इस पर क्लिक करेंगे। देखिए दोस्तों अगर इस पर क्लिक करते हैं जितने भी एजुकेशन क्वालिफिकेशन इस पर आ जाएंगे, आपको इसमें डिटेल से आपको एक एक चीज़ आपको यहाँ पे पढ़ना होगा, उसके बाद आपको टिक करना होगा। अगर आप इंटरमीडिएट ट्रेन टीचर यानी ट्वेल्थ और आप लोगों का जो डिप्लोमा होते हैं उसके लिए भरना चाहते हैं तो इसमें दोस्तों सारे कुछ ऑप्शन दिया गया है। तो आप लोग एक एक चीज़ चीज़ पढ़ सकते हैं और जो वाला आपको ऑप्शन में आते हैं उसको टिक करके सबमिट पर क्लिक करेंगे। ये जो कैप्चा दिख रहे होंगे इसको फिल करके आपको सबमिट पर क्लिक करना होगा। देखिए दोस्तों, हम लोग का जो एप्लीकेशन है वो सबमिट सक्सेसफुल हो गया है। इसके बाद दोस्तों आप लोगों को पेमेंट करने होंगे, वो भी 24 घंटा बाद ही आप लोगों को यहाँ पे पेमेंट करने होंगे। उसके पहले दोस्तों आप यहाँ पे पेमेंट नहीं कर सकते हैं, यहाँ पे पेमेंट का ऑप्शन आप लोगों को दिखेगा ही नहीं। तो दोस्तों जैसे ही पेमेंट का ऑप्शन आ जाता है दोस्तों, मैं फिर से नया वीडियो आप लोगों को लाऊंगा और दिखाऊंगा किस प्रकार से आप लोग पेमेंट करेंगे। स्टेप बाय स्टेप मैं आप लोगों को दिखाने की कोशिश करूँगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। प्लीज़ लाइक कीजिए वीडियो को और चैनल पे नहीं हुए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।